नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुज। BRICS ने हाल ही में अनाउंसमेंट किया है कि वह अपनी करेंसी लॉन्च करने वाला है।
BRICS common currency soon.
But now the BRICS nations, Brazil, Russia, India, China, and South Africa, have announced plans to develop a new currency.
BRICS देशों ने एक मुहिम उठाई है। BRICS देशों ने एक ऑब्जेक्टिव, एक प्रण लिया है कि डॉलर डोमिनेशन को खत्म करना है। कैसे? अपनी एक खुद की करेंसी को लॉन्च करके।
They're talking about expansion. They're even considering a common currency.
BRICS जिसकी स्थापना 2001 में की गई थी और इसमें पहले 4 मेंबर थे, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया और चाइना। बाद में 2009 में इसे साउथ अफ्रीका ने भी ज्वाइन कर लिया और आज यह दुनिया की लगभग 26% लैंड एरिया और 42% जनसंख्या रखता है। और यह इतना इम्पोर्टेंट ग्रुप है कि दुनिया की लगभग आधी आबादी इसी में आ जाती है। आपको बता दें कि BRICS ने हाल ही में अनाउंसमेंट किया है कि वह अपनी करेंसी लाएगा, पर इस करेंसी से डॉलर का डोमिनेंस एशिया में तो पूरी तरह से ख़त्म ही हो जाएगा। देखिए, डॉलर जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सबसे बड़ी भूमिका निभा रहा है। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध में अधिकतर बड़े बड़े देश तबाह हो गए थे और उनके पास पैसा नहीं बचा था। एक अमेरिका ही ऐसा देश था जो अपने हथियार बेच बेच के अपने पास पैसा रखता था। तो पहले लेन देन गोल्ड में किया जाता था, फिर उसके बाद अमेरिकन करेंसी डॉलर को किया जाने लगा। तब से लेकर के आज तक डॉलर दुनिया में अपना दबदबा रखता है और इसी के कारण रसिया और चाइना ने यह प्रोग्राम बनाया है कि अब डॉलर को काउंटर करने के लिए हमें BRICS की करेंसी लानी पड़ेगी। आपको बता दें कि हाल ही में 20 से अधिक देशों ने अपनी इच्छा जाहिर की थी कि वह भी BRICS में ज्वाइन होना चाहते हैं और इस ज्वाइनेशन के कारण अमेरिका घबरा गया है। आपको बता दें कि इस BRICS में ज्वाइन होने के कारण दुनिया के 20 बड़े देश जब इसमें शामिल हो जाएंगे तो दुनिया का सबसे बड़ा एक्टिव और सबसे ज़्यादा प्रभावकारी ग्रुप हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इंडिया को BRICS की करेंसी से क्या लाभ मिलेगा। देखिए, आज हम सभी को पता है कि इंडिया डॉलर के मुकाबले इंडियन करेंसी बहुत गिरी हुई है और डॉलर का डोमिनेंस लगातार बढ़ता जा रहा है और इसी को रोकने के लिए दुनिया का प्रत्येक देश जो अमेरिका के एयरलाइंस नहीं है वह यह चाहता है कि डॉलर का डोमिनेंस दुनिया से ख़त्म किया जाए। इसी में इंडिया भी अपनी करेंसी को प्रमोट करने पर लगा है। पर यदि हम इंडिविजुअल किसी करेंसी को प्रमोट करेंगे तो वह इकट्ठा प्रमोट नहीं हो पाएगी। इसीलिए रसिया, चाइना, इंडिया ने मिलकर यह प्रोग्राम बनाया है कि हम एक BRICS की करेंसी लाते हैं जिसे BRICS के सभी देश माने, और यदि BRICS के सभी देश मानेंगे तो लगभग दुनिया का 30% व्यापार BRICS के देश ही करते हैं और इस BRICS व्यापार के कारण दुनिया में डॉलर का दबदबा खत्म हो सकेगा। वैसे यदि हम कोई BRICS Currency लाते हैं तो उससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा चाइना को होगा, क्योंकि चाइना ही आज यूएसए को काउंटर करना चाहता है और यदि चाइना ताइवान पर कभी भी हमला करता है तो अमेरिका सबसे पहले अपने डॉलर का ही दबदबा दिखाएगा और रसिया के जैसे चाइना पर भी सैंक्शन लगा करके चाइना को इकोनॉमी ब्लॉक करने की कोशिश करेगा। इसीलिए चाइना सबसे ज़्यादा चाहता है कि BRICS का कोई करेंसी आए और ऐसा हुआ तो चाइना बेफिक्र हो जाएगा अमेरिका की तरफ से। वैसे भारत के लिए कहा जाए तो ये बुरी बात भी है, क्योंकि यदि चाइना अमेरिका के डर से ख़त्म हुआ तो कभी भी चाइना ताइवान और भारत पर आक्रमण कर सकता है। और ये बात जाहिर है कि हम पूरी तरह से चाइना के आक्रमण को झेलने की स्थिति में भी नहीं हैं। हम लोग ग्रोइंग इकॉनमी हैं और आने वाले लगभग 20 से 30 साल में चाइना को टक्कर देने लायक बनेंगे। और आज हम यदि किसी युद्ध में उलझ गए तो भारत की इकोनॉमी तहस नहस हो जाएगी। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को BRICS की करेंसी में सपोर्ट करना चाहिए या फिर BRICS को मना करना चाहिए अपनी करेंसी लाने से? देखिए, यदि BRICS की करेंसी आती है तो इंडिया को फायदा ही होगा कि अमेरिका के डॉलर को ख़त्म कर सकेगा। वैसे आपका इस बारे में क्या विचार है, कमेंट में जरूर बताइएगा। जय हिंद।